हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 23 October 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप वीडियो का हर एक फैक्ट काफ़ी ध्यान से सुने क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, पोर्ट्रेट ऑफ पावर बुक ये किस पर्सन की ऑटोबायोग्राफी है, यानी आत्मकथा। तो पोर्ट्रेट ऑफ पावर बुक ये जो है एन के सिंह की, किसकी? एन के सिंह की ऑटोबायोग्राफी है। ये देखिए, ये है portrait of power, written by N K Singh, released by N K Singh, और ऑटोबायोग्राफी किसकी है? एन के सिंह की। एन के सिंह कौन है? इस समय फिफ्टींथ फिनांस कमीशन चल रहा है, उसके चेयरमैन हैं एन के सिंह। ये जो पोर्ट्रेट ऑफ पावर बुक है इसको रूपा पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश किया जाएगा। जो ये एन के सिंह हैं ये बिहार से राज्यसभा सांसद भी रह चुके हैं, तो आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरी सहेली ये एक वुमेन सेफ्टी कैंपेन है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो मेरी सहेली जो कि वुमेन सेफ्टी कैंपेन है इसको आरपीएफ ने लॉन्च किया था, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसके द्वारा मेरी सहेली कैंपेन को लॉन्च किया गया था। रिसेंटली अमरावती एक्सप्रेस में, जो कि साउथ इंडिया में चलती है, कहाँ से? विजयवाड़ा और हुबली के बीच में अमरावती एक्सप्रेस चलती है, उसमें मेरी सहेली इनिशिएटिव को लॉन्च कर दिया गया है। ये देखिए, ये दो पुलिस ऑफिसर होंगी जो वुमेन हेल्पलाइन प्रोवाइड करेंगी यात्रा के दौरान। तो मेरी सहेली ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा। देखिए इसी के साथ साथ 182 नंबर की हेल्पलाइन भी लॉन्च की गई है वुमेन्स के लिए। आरपीएफ की बात करें, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसकी स्थापना तो 1872 में ही हो गई थी, लेकिन जो आरपीएफ एक्ट है वो 1957 में पास हुआ था आज़ादी के बाद। देखिए वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है आरपीएफ के? अरुण कुमार सिंह। साथ ही साथ आरपीएफ का मोटो क्या है? यशो लभस्व, यशो लभस्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IFSCA international financial service centre authority, इन्होंने रिट्स और इनविट्स के लिए जो गिफ्ट सिटी में ओपन किए जाएंगे उनके लिए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क प्रिस्क्राइब कर दिया है। आपको बताना है ये आईएफएससीए कहाँ पर स्थित है? तो आईएफएससीए गुजरात में स्थित है। गुजरात के गांधीनगर में IFSCA international financial service centre authority इसका हेडक्वार्टर यानी कि हेड ऑफिस स्थित है। GIFT Gujarat international finance tech city, ये गुजरात के गांधीनगर में पहली बनी है। और गिफ्ट सिटी का मतलब क्या है? देखिए ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन है एक तरह का। इसमें नॉर्मल जो वेरिएंट होते हैं या फिर नॉर्मल रूल्स रेगुलेशंस होते हैं इकोनॉमिक के लिए वो अप्लाई नहीं होंगे, काफ़ी सारे लाभ दिए जाएंगे यहाँ पे काम करने वाली संस्थाओं को। तो गिफ्ट सिटी में रिट्स एंड इन्वेस्ट के लिए रिसेंटली आईएफएससीए ने कुछ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क प्रोवाइड किए हैं। ये गिफ्ट सिटी और आईएफएससीए दोनों ही गुजरात के गांधीनगर में स्थित हैं। अच्छा, रिट्स का फुल फॉर्म क्या है? रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। साथ ही साथ इन्वेस्ट्स का फुल फॉर्म क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। तो ये दोनों का फुल फॉर्म याद रखिएगा। I F S C A की बात करें तो रिसेंटली 27 अप्रैल 2020 को I F S C A की स्थापना हुई है। फर्स्ट चेयरपर्सन कौन है इसके I F S C A के? तो एन जी टी श्रीनिवास। मैंने आपको ये भी बताया था कि इनका टेन्योर 3 इयर्स के लिए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई एन एस कावारत्ती, इसको विशाखापट्टनम डॉकयार्ड में इंडियन नेवी में किसके द्वारा कमीशन किया गया है? तो आई एन एस कावारत्ती को कमीशन किया गया है एम एम नरवणे। कंफ्यूज मत होइएगा, हमारे जो ट्वेंटी एट्थ आर्मी चीफ हैं एम एम नरवणे, उन्होंने आई एन एस कावारत्ती को इंडियन नेवी में कमीशन कर दिया है। हालांकि ये इंडियन नेवी है तो इसका मतलब ये नहीं कि करमवीर सिंह ही इसको कमीशन करेंगे। आई एन एस कावारत्ती को एम एम नरवणे द्वारा कमीशन कर दिया गया है। देखिए आई एन एस कावारत्ती की बात करें तो ये एक एंटी सबमरीन कॉर्वेट्स हैं जिन्हें प्रोजेक्ट 28 के तहत बनाया जा रहा है। कौन से प्रोजेक्ट के तहत? प्रोजेक्ट 28 के तहत। जो प्रोजेक्ट 28 है इसके तहत कोमार्ता क्लास के, कोमार्ता क्लास के या कमोर्ता क्लास के 4 anti submarine warfare stealth ship बनाए जा रहे हैं। उन्हीं में से एक है आपका आई एन एस कावारत्ती। तो आई एन एस कावारत्ती कहाँ पे कमीशन किया गया है? आपको याद रखना है विशाखापट्टनम डॉकयार्ड में कमीशन किया गया है। किसने कमीशन किया है? तो एम एम नरवणे, मनोज मुकुंद नरवणे ने कमीशन किया है। आई एन एस कावारत्ती को बनाया किसने है? तो आई एन एस कावारत्ती को बनाया है garden, garden reach ship builders and engineers limited, जो कि कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा किस सिटी में अदिति ऊर्जा सांच, जो कि एक eco friendly D M E fired stove unit है, इसका इनॉग्रेशन किया गया है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा अदिति ऊर्जा सांच का इनॉग्रेशन किया गया है पुणे में। पुणे में जो C S I R, C S I R की नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है, वहीं पर अदिति ऊर्जा सांच का इनॉग्रेशन किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा। ये अदिति ऊर्जा सांच क्या होंगे? देखिए, जैसे हम लोग अभी सिलेंडर यूज़ करते हैं एलपीजी सिलेंडर, तो उसमें एलपीजी ही होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस यही होता है। लेकिन अब उसमें डीएमई को ब्लेंड कर दिया जाएगा, डाई मिथाइल ईथर को ऐड कर दिया जाएगा। इससे उसकी, अ, ऑक्टेन संख्या भी बढ़ेगी, यानी कि हाईली इन्फ्लेमेबल होगा, साथ ही साथ ऊर्जा कंजर्वेशन भी होगा। तो रिसेंटली अदिति ऊर्जा सांच, जो कि डीएमई फायर्ड स्टोव यूनिट है, यानी उसी तरह के सिलेंडर प्रोवाइड किए जाएंगे यहाँ पर भी, इसका इनॉग्रेशन किया गया डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा। कहाँ पे? जो पुणे में सी एस आई आर की नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है, वहीं पर इसको सेटअप किया गया है। ये जो सिलेंडर होगा इसकी जो वेट होगा वो 20 से लेकर 24 केजी के आसपास होगा। अभी कितना मिलता है आपको गैस? तो गैस मिलती है 14 केजी के आसपास, जबकि उस सिलेंडर का वेट होता है 30 केजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया टूरिज्म स्टैटिस्टिक्स 2020 के अनुसार फॉरेन टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने में किस स्टेट ने टॉप किया है? तो डोमेस्टिक टूरिस्ट के लिए और टोटल टूरिस्ट के लिए हम लोग पढ़ चुके थे, यूपी ने टॉप किया है। फॉरेन टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने में एक बार फिर से तमिलनाडु ने टॉप कर दिया है। तमिलनाडु फर्स्ट प्लेस पे है, सेकंड है महाराष्ट्र और थर्ड पे है यूपी, सॉरी थर्ड पे है यूपी, जिसने फॉरेन टूरिस्ट को अट्रैक्ट किया है। इस फिगर पे मत जाइएगा, सिर्फ आप तमिलनाडु देखिएगा, टॉप पे है फॉरेन टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने में। देखिए अगर डोमेस्टिक टूरिस्ट की बात करें तो जितने भी डोमेस्टिक टूरिस्ट आते हैं उसमें से 23% सिर्फ यूपी आते हैं, लेकिन अगर फॉरेन टूरिस्ट की बात करें तो तमिलनाडु सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। अच्छा, किस कंट्री से सबसे ज़्यादा फॉरेन टूरिस्ट आते हैं? तो बांग्लादेश, बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट टूरिस्ट इंडिया आते हैं, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मो विद्युत पोर्टल ये किस स्टेट सीएम द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मो विद्युत पोर्टल इसको लॉन्च किया गया है उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक द्वारा। ये देखिए, ये है नवीन पटनायक, इन्होंने मो विद्युत पोर्टल को लॉन्च कर दिया है। इसमें जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स होंगे उनके लिए सभी सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। तो आप याद रखिएगा, मो विद्युत पोर्टल ये उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक द्वारा लॉन्च किया गया है। ये एक बाइलिंगुअल प्लेटफॉर्म होगा, यानी ओडिया लैंग्वेज में और इंग्लिश लैंग्वेज में आप कोई भी सर्विस ले सकते हैं। उड़ीसा की बात करें तो कुछ दिन पहले मैंने बताया था नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क उड़ीसा में स्थित है, भुवनेश्वर के पास। इसने एनिमल एडॉप्ट प्रोग्राम लॉन्च किया था। साथ ही साथ उड़ीसा का नुआखाई फेस्टिवल बहुत फेमस है, आप देखिएगा। सीएम कौन है? नवीन पटनायक। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। देखिए एशिया की लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक जिसका नाम है चिल्का लेक, वो उड़ीसा में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीएमआर द्वारा अप्रूव्ड कोविरैप जो कि एक कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट है, इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो कोविरैप को डेवलप किया है आईआईटी खड़गपुर ने। कोविरैप आप यहाँ देख सकते हैं, कोविरैप एक कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट है। मात्र एक घंटे में ये कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव या नेगेटिव की रिपोर्ट प्रोवाइड कर देती है। साथ ही साथ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ही अवेलेबल हो जाती है। अभी तक आईसीएमआर ने इसको अप्रूवल नहीं दिया था। Recently ICMR, Indian Council of Medical Research, इसके द्वारा इसको अप्रूवल दे दिया गया है। किसने बनाया है कोविरैप को? तो आईआईटी खड़गपुर ने बनाया है। आईआईटी खड़गपुर की बात ये है खास कि 1951 में आईआईटी खड़गपुर की स्थापना हुई थी। इंडिया की फर्स्ट और ओल्डेस्ट आईआईटी है। एक दो एग्जाम में पूछा जा चुका है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गवर्नमेंट द्वारा जम्मू कश्मीर के एप्पल को फिनेंशियल ईयर 2021 के दौरान ही एमआईएस स्कीम में शामिल करने के लिए किसकी अध्यक्षता में ये कमेटी बनाई गई है? तो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है कि फिनेंशियल ईयर 2021 से जो जम्मू कश्मीर के एप्पल हैं उनको मार्केट इंटरवेंशन स्कीम में शामिल कर लिया जाएगा। इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नवीन चौधरी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई है। नवीन चौधरी, कैसे किया जाएगा, क्या प्रोसेस होगा, ये सब कुछ नवीन चौधरी कमेटी रिकमेंड करेगी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है जो जम्मू कश्मीर के एप्पल्स हैं उनका प्रोक्योरमेंट किया जाएगा एमआईएस स्कीम के तहत, मार्केट इंटरवेंशन स्कीम के तहत फ्रॉम 2021। देखिए ये प्रोक्योरमेंट करेगा कौन? तो नाफेड करेगा।
National agriculture cooperative marketing federation of India limited, NAFED के द्वारा ये एप्पल का प्रोक्योरमेंट किया जाएगा। नाफेड सेंट्रल गवर्नमेंट की अपेक्स प्रोक्योरमेंट एजेंसी है। ये मार्केट इंटरवेंशन स्कीम क्या है? जब भी मार्केट में किसी जो कमोडिटी होती है उसका प्रोडक्शन 10% से ऊपर हो जाए या फिर उसके प्राइस में 10% से अधिक का ड्रॉप हो जाए तो मार्केट इंटरवेंशन स्कीम लागू हो जाती है। इसके प्रोक्योरमेंट का कार्यभार सारा गवर्नमेंट देखने लगती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ECI election commission of India ने जो कैंडिडेट होते हैं इलेक्शन में पार्ट लेने वाले कैंडिडेट, उनकी एक्सपेंडिचर लिमिट को एग्जामिन करने के लिए कितने मेंबर्स की कमेटी बनाई है? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने 2 मेंबर कमेटी बनाई है। कितनी? 2 मेंबर कमेटी बनाई है ताकि कैंडिडेट की इलेक्शन में एक्सपेंडिचर लिमिट का एग्जामिन किया जा सके। देखिए कैंडिडेट की जो एक्सपेंडिचर लिमिट है ये 2014 में बढ़ी थी, यानी 6 ईयर्स हो गए हैं इसको बढ़े हुए। तब से लेकर आज तक बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं, तो इसको ध्यान में रखते हुए हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इन्होंने हरीश कुमार और उमेश सिन्हा, हरीश कुमार और उमेश सिन्हा की ज्वाइंट कमेटी बनाई है जो कैंडिडेट की एक्सपेंडिचर लिमिट को तय करेगी। रिसेंट में क्या हुआ है, देखिए ministry of law and justice ने रिसेंटली इमीडिएट इफेक्ट से जो कैंडिडेट की एक्सपेंडिचर लिमिट है बिहार इलेक्शन को देखते हुए उसको 10% बढ़ा दिया है, तो आप ये भी नोट कर सकते हैं। बात करें अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो संविधान के आर्टिकल 324 के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? सुकुमार सेन। सुकुमार सेन इंडिया के फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। वर्तमान में twenty third chief election commissioner कौन है? तो सुनील अरोड़ा इंडिया के twenty third chief election commissioner हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, IISF का 6 एडिशन किस इंडियन सिटी में ऑर्गेनाइज किया जाएगा? तो IISF India international science festival, इसका 6 एडिशन न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। रिसेंटली डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि हमारे minister of earth and sciences हैं, उन्होंने अनाउंस किया कि ट्वेंटी सेकेंड से लेकर 25 दिसंबर के बीच में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का 6 एडिशन नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। इसके पहले भी फर्स्ट एंड सेकेंड एडिशन भी नई दिल्ली में ही ऑर्गेनाइज किया गया था। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल इसको एनुअली ऑर्गेनाइज किया जाता है department of science and technology, साथ ही साथ जो विज्ञान भारती है उसके द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंट्री ने अनाउंस किया है कि वो इंडिया में अपना पहला वाटर अटाशे अपॉइंट करेगी? जैसे लोग एम्बेसडर अपॉइंट करते हैं वैसे ही वाटर अटाशे भी होता है, मिलिट्री अटाशे भी होता है, मतलब कि एम्बेसडर टाइप का ही होता है, जिस सेक्टर के लिए चाहिए उस सेक्टर के लिए आप अपॉइंट कर सकते हैं। तो रिसेंटली इसराइल ने अनाउंस किया है, किसने? इसराइल ने अनाउंस किया है कि वो इंडिया में अपना पहला वाटर अटाशे अपॉइंट करेगा। पर्पस क्या है?
एग्रीकल्चर की फील्ड में वाटर मैनेजमेंट को बेस्ट प्रैक्टिसेस कैसे अपनाई जाएं, इसके विषय में हेल्प करने के लिए इजराइल इंडिया में अपना पहला वाटर अटासे अपॉइंट करेगा। तो आप क्या देखिएगा, इजराइल की बात करें तो इजराइल के जो इंडिया में एम्बेसडर है, नाम क्या है? रॉन मलका। रॉन मलका, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है। इजराइल को मैप में देख लीजिए आप, ये है इजराइल। कैपिटल क्या है? जेरूसलम। इजराइल का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तेल अवीव। इजराइल की करेंसी क्या है? सिकेल। प्रधानमंत्री कौन है इजराइल के? बेंजामिन नेतन्याहू। इजराइल की पार्लियामेंट का नाम क्या है? Knesset, K N E double S E T, Knesset. Next question है, किस पेमेंट कंपनी ने अनाउंस किया है कि वो अगले 12 से 18 महीनों के दौरान 2 मिलियन को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड डिस्ट्रीब्यूट कर देगी? तो रिसेंटली पेटीएम ने अनाउंस किया है। पेटीएम ने अनाउंस किया है कि नेक्स्ट 12 टू 18 मंथ के दौरान पेटीएम 2 मिलियन यानी 20 लाख को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर देगा, डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड क्या होते हैं? किसी बैंक के साथ आप एग्रीमेंट करेंगे और उनसे प्रोवाइड किए गए क्रेडिट कार्ड आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। साथ ही साथ पेटीएम ने यह भी अनाउंस किया है कि नेक्स्ट जनरेशन क्रेडिट कार्ड भी डेवलप कर रहा है वो। नेक्स्ट जनरेशन क्रेडिट कार्ड क्या होगा? वर्चुअल क्रेडिट कार्ड्स होंगे। ये भी पेटीएम ने ही अनाउंस किया है। पेटीएम की बात करें तो 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका नोएडा में है। पेटीएम के फाउंडर एंड सीईओ कौन है? विजय शेखर शर्मा। और पेटीएम की पेरेंट कंपनी कौन है? 197 कम्युनिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अनाउंस किया है कि वो बॉन्ड ब्लॉक्स, बॉन्ड ब्लॉक्स नाम का एक ब्लॉकचेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च कर देगा 2021 तक, ताकि इंडिविजुअल्स के द्वारा बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट किया जा सके ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से। तो रिसेंटली बॉन्ड ई वैल्यू, बॉन्ड ई वैल्यू द्वारा अनाउंस किया गया है कि वो बॉन्ड ब्लॉक्स, बॉन्ड ब्लॉक्स नाम का एक ब्लॉकचेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च कर देगा। इसमें क्या होगा, आप बिटकॉइन का यूज करते हुए या फिर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए बॉन्ड मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जैसे हम लोग अभी सेंसेक्स में इंडियन रुपीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वैसे ही एक ब्लॉकचेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जिसका नाम होगा बॉन्ड ब्लॉक्स, इसको लॉन्च किया जाएगा 2021 तक। किसके द्वारा? बॉन्ड ई वैल्यू के द्वारा। बॉन्ड ई वैल्यू की बात करें तो ये एक सिंगापुर बेस्ड फिनटेक कंपनी है। इसको डेवलप किया गया है इंडियन ओरिजिन राजा राम कन्नन और राहुल बनर्जी द्वारा। तो इसके द्वारा अनाउंस किया गया है कि वो बॉन्ड ब्लॉक्स को लॉन्च कर देगी, जो कि एक ब्लॉकचेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, यानी ब्लॉकचेन के माध्यम से जो बॉन्ड्स मार्केट होंगे उसमें इन्वेस्ट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S B I, sorry SEBI, securities and exchange board of India द्वारा मार्केट डाटा एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है, जिसकी अध्यक्षता करेंगी माधबी पुरी बुच। माधबी पुरी बुच की अध्यक्षता में सेबी ने एक मार्केट डाटा एडवाइजरी कमेटी बनाई है, एम डी ए सी। ये हैं माधबी पुरी बुच, ये सेबी में होल टाइम डायरेक्टर हैं। इन्हीं की अध्यक्षता में सेबी ने मार्केट डाटा एडवाइजरी कमेटी बनाई है। देखिए, स्टॉक मार्केट या फिर शेयर मार्केट में जो भी आपके बॉन्ड मार्केट्स होते हैं सिक्योरिटीज़ में, उसमें डाटा कल्चर को प्रमोट करने के लिए ये market data advisory committee recommend करेगी। ये मार्केट डाटा एडवाइजरी कमेटी अपनी रिपोर्ट 120 डेज में सबमिट कर देगी और इसकी चेयरपर्सन कौन होगी? माधबी पुरी बुच। सेबी की बात करें, securities and exchange board of India, स्थापना तो 1988 में ही हो गई थी, लेकिन सेबी एक्ट का पास हुआ था 1992 में। हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके चेयरपर्सन कौन है? अजय त्यागी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल लिंकर के साथ मिलकर किसने तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ एक एमओयू साइन किया है ताकि एमएसएमईज को इक्विटी फंडिंग के द्वारा सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके? तो recently BSE Bombay stock exchange, इसने और ग्लोबल लिंकर ने तेलंगाना गवर्नमेंट के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ताकि जो एमएसएमईज हैं तेलंगाना में, micro small and medium enterprises, उनको इक्विटी मार्केट के द्वारा फंडिंग प्रोवाइड की जा सके। ये देखिए, ये तेलंगाना गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हैं और ये कौन है? आशीष कुमार चौहान, ये बीएसई के एमडी एंड सीईओ हैं। साथ ही साथ ये ग्लोबल लिंकर के भी हैं। लास्ट में आप देख सकते हैं इन सभी के बीच में एक एमओयू साइन किया गया है ताकि तेलंगाना में आने वाली सभी एमएसएमईज को इक्विटी फंडिंग के द्वारा फंड प्रोवाइड किया जा सके। क्योंकि बीएसई है इसमें इन्वॉल्व, तो बीएसई की बात कर देते हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 में इसकी स्थापना हुई थी। एशिया का ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और इसमें बीएसई के एमडी एंड सीईओ कौन है? आशीष कुमार चौहान। सेंट्रल गवर्नमेंट के फार्म लॉस को फॉर्मली रिजेक्ट करने वाला इंडिया का पहला स्टेट कौन बन गया है? आप सभी को याद होगा, agriculture act, farm act pass किए थे सेंट्रल गवर्नमेंट ने, जिसमें एमएसपी पे खरीदना कंपलसरी था। तो इसको रिजेक्ट करने वाला इंडिया का पहला स्टेट बन गया है पंजाब। पंजाब ने एक रिजोल्यूशन पास किया है पंजाब स्टेट असेंबली में। इसके तहत सेंट्रल गवर्नमेंट के सभी फार्म लॉस को रिजेक्ट कर दिया गया है, इनवैलिड माना गया है। साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो इलेक्ट्रिसिटी बिल अनाउंस किया था उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया है पहले ही। तो पंजाब इंडिया का पहला स्टेट हो गया है जिसने सेंट्रल गवर्नमेंट के फार्म लॉस को रिजेक्ट कर दिया है। साथ ही साथ चार बिल भी इंट्रोड्यूस किए हैं इन फार्म लॉस के अगेंस्ट। देखिए, एग्रीकल्चर जो है ये स्टेट सब्जेक्ट है। संविधान की जो सेवन शेड्यूल है उसमें स्टेट, कॉन्करेंट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट आते हैं। तो सेवन शेड्यूल में एग्रीकल्चर है वो स्टेट सब्जेक्ट है। इसको देखते हुए पंजाब ने अनाउंस कर दिया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एग्रीकल्चर पर कोई भी कानून नहीं बना सकती है और इसने रिजेक्ट कर दिया है इसको। पंजाब की बात करें तो ये है मैप में पंजाब। सीएम कौन है इसके? कैप्टन अमरिंदर सिंह। गवर्नर कौन है? वीपी सिंह बदनौर। पंजाब में जो हरमिंदर साहिब है, जिसको आप गोल्डन टेम्पल के नाम से जानते हैं, उसको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के तहत फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेने के लिए छूट प्रोवाइड की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी इंडियन फर्म द्वारा क्वालकॉम टेक्नोलॉजीज के साथ पार्टनरशिप की गई है इंडिया में 5G टेक्नोलॉजी को टेस्ट करने के लिए? तो रिसेंटली रिलायंस जियो, रिलायंस जियो और क्वालकॉम टेक्नोलॉजीज ने आपस में पार्टनरशिप की है ताकि इंडिया में 5G टेक्नोलॉजीज की टेस्टिंग को स्टार्ट किया सके। रिलायंस जियो ने एक कंपनी को खरीदा था जो कि एक अमेरिकन कंपनी है, उसका नाम क्या है? रेडिसिस, रेडिसिस कॉर्पोरेशन। ये रिलायंस जियो की होली ऑन्ड सब्सिडरी है। इसी के द्वारा यानी रेडिसिस कॉर्पोरेशन और क्वालकॉम टेक्नोलॉजी के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत इंडिया में 5G टेक्नोलॉजीज का सक्सेसफुली टेस्ट किया जाएगा। देखिए क्वालकॉम की बात करें तो ये अमेरिकन टेक्नोलॉजी कंपनी है। क्वालकॉम आप देखते हो चिपसेट बनाता है। सीईओ कौन है इसके? Steven Mollenkopf. Steven Mollenkopf Qualcomm Technologies के सीईओ हैं। ये प्रीवियस वीडियो के क्वेश्चन है और ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं आप अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।